नमस्कार, First Bihar Jharkhand देख रहे हैं आप, मैं आपके साथ प्रिया। बिहार के सियासत में इस वक्त की सबसे अगर चर्चित कोई खबर है तो वो है Hena Shahab को लेकर। Hena Shahab अब कब RJD का दामन थामेंगे, बस इसका इंतज़ार सबको है, क्योंकि कल रात को जो तस्वीरें सामने निकल कर के आई थी, एक तीसरे आवास पर लालू प्रसाद यादव, tejashwi yadav और Hena Shahab की मुलाकात होती है, जो एक घंटे तक चलती है। और इस चीज़ को लेकर के सत्ता के गलियारों में अब खबर तेज हो गई है कि Hena Shahab जो है वो क्या फिर से वापस RJD के साथ जाएंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी सदन सिंह हैं, इनसे जानते हैं कि क्या कुछ अब तस्वीरें बिहार की राजनीति में निकल करके जो सामने आ रही है Hena Shahab को लेकर के, क्या वजह है Hena Shahab को कि वो वापस से लोकसभा चुनाव में इतना बोलने के बावजूद भी अब फिर वापस RJD का दामन थामती हुई अगर नज़र आती है तो कितना सही होगा उनके लिए और कितना गलत होगा, ये जानने की कोशिश करेंगे। सदन, सबसे पहले तो Hena Shahab को लेकर के जिस तरीके से कल रात को तस्वीरें निकल करके सामने आई कि वो राजद में जाने वाली हैं, तो क्या लगता है कि अब तस्वीरें जो ये पूरी है, खेल जो है वो क्या दिखाता है?
हम्म जी।
क्या Lalu yadav कमज़ोर पड़ गए हैं बिहार की राजनीति में कि उनको Hena Shahab की ज़रूरत पड़ रही है?
नहीं देखिए, जिस तरीके से उन्होंने लोकसभा चुनाव 2024 में निर्दलीय चुनाव उन्होंने लड़ा, तो सिवान में सेकंड पोजीशन पे वो आए हुए थे।
हम्म।
तो उसके बाद से ऐसा लग रहा था कि वो राजद से नाराज़ चल रही हैं, लेकिन उन्हें मनाने के लिए विनोद जायसवाल के आवास पे ये प्री प्लान किया गया, मीटिंग किया गया और मीटिंग करके और मीटिंग में ये उनसे राजनीतिक क्या आगे करना है उसको लेकर लालू प्रसाद यादव उनसे बातचीत की, क्योंकि Hena Shahab शहाबुद्दीन की पत्नी है और शहाबुद्दीन सिवान ही नहीं, सिवान की जो अगल बगल जो ज़िला है वहाँ पे भी वो प्रभावित करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सेकंड पोजीशन पे Hena Shahab का रहना तो कहीं ना कहीं RJD चाहती है ये कि हम दो दो हज़ार पच्चीस विधानसभा चुनाव में ऐसी कोई कदम ना उठाएं जो कि मुझे हानि पहुंचे। हो सकता हो कि 2025 विधानसभा चुनाव की तैयारी को लेकर Hena Shahab को अपने पाले में किया।
हम्म।
और कुछ दिन कुछ देर पहले भी राजद के कई नेता ये भी कहा कि Hena Shahab गई ही नहीं थी, Hena Shahab हमारे पार्टी में ही थी।
हाँ, ये बड़ी बात है।
और ये होता कि Hena Shahab अगर, हाँ, ये Hena Shahab अगर पार्टी छोड़कर अगर चले जाते, किसी दल में चले जाते, तो ये होता कि चलिए Hena Shahab पार्टी छोड़कर चले गए, इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र है, वो चुनाव लड़ सकती हैं।
हम्म।
लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह है कि विनोद जायसवाल के घर पे जो मीटिंग जो हुई, ये मीटिंग का पहले तैयारी कर लिया गया था।
हम्म।
लालू प्रसाद यादव पहुंचते हैं, तेजस्वी प्रसाद यादव पहुंचते हैं, तकरीबन एक घंटा का ये मीटिंग चला।
हम्म।
बंद कमरे में लालू प्रसाद यादव और Hena Shahab की मीटिंग हुई और शहाबुद्दीन पूर्व सांसद शहाबुद्दीन के पुत्र ओसामा साहब भी वहाँ पे थे। ओसामा साहब और तेजस्वी प्रसाद यादव की भी मुलाकात हुई अलग से, उन दोनों की भी मुलाकात हुई।
हम्म।
तो ये 2025 चुनाव को लेकर ये तैयारी समझिए मानी जा रही है।
Hena Shahab ने लोकसभा चुनाव के दौरान काफ़ी कुछ बातें कही थी RJD को लेकर के, अपने पति को लेकर के कि उनके पति को सम्मान नहीं मिला, इस तरीके से कि अब राजद के साथ नहीं जाएंगी, अपना अलग रास्ता बनाएंगी।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन अब क्या लगता है कि अब क्या Hena Shahab को ऐसी स्थिति आ गई सामने उनके कि अब उनको रा, राजद में जाने का एक बार फिर से न्योता मिल रहा है, तो क्या जाएंगी? और जान अगर इस चीज़ को लेकर के वो क्लियर कर देती हैं कि वो राजद में जाएंगी तो कितना Hena Shahab के लिए अच्छा होगा, कितना बुरा होगा?
जी। देखिए, Hena Shahab राजद में वो त्यागपत्र नहीं दिए राजद से, राजद में ही है वो। 2025 को जो चुनाव है वो चाहती हैं कि हम लोग साथ में मिलकर चुनाव लड़ें और सरकार बनाएं, क्योंकि 2025 विधानसभा चुनाव में राजद कोई भी कसर छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। और जिस तरीके से 2000 पहले विधानसभा चुनाव की अगर हम बात करें 2019 बीस की, तो तो उसमें जिस तरीके से उन लोगों को कम सीट आया था, तो उसको लेकर इन लोगों की तैयारी पूरी है।
हम्म।
और Hena Shahab को ज़रूरत नहीं पड़ा आने के लिए।
हम्म।
ये मीटिंग प्री प्लान हमने बताया पहले भी, ये मीटिंग पहले तय किया गया था विनोद जायसवाल के घर पे।
जी।
और RJD ये चाहती कि Hena Shahab अगर वहाँ से सिवान से, सिवान में उनका प्रभाव है, उनका वोट बैंक भी है, शहाबुद्दीन का वोट बैंक वोट बैंक भी है, तो हाँ आसपास के ज़िले में उनका प्रभाव है, तो उसको लेकर RJD चाहती है कि हमारा वहाँ पे किला जो है ध्वस्त ना पड़े, कमज़ोर ना पड़े।
हम्म। हम्म। सिवान ही नहीं, आसपास के जो जिले हैं वहाँ भी। हम्म। हम्म।
Hena Shahab अगर हमारे पाले में रहती है, क्योंकि सेकेंड नंबर पे वो लोकसभा में आई हुई हैं, तो उसको लेकर RJD जो है कहीं ना कहीं ये तैयारी में जुटी हुई है कि हम लोग को क्षति ना पहुँचे।
हम्म। तो आपने एक बात कही कि Hena Shahab को ज़रूरत नहीं है, RJD को ज़रूरत है, तो क्या लगता है कि लालू प्रसाद यादव की जो कल तस्वीर सामने निकल कर के आई थी, Lalu प्रसाद यादव नॉर्मली किसी से मिलने नहीं जाते हैं, उनके पास लोग जाते हैं मिलने के लिए, लेकिन कल लालू प्रसाद यादव खुद गए थे Hena Shahab से मिलने के लिए, तो ज़रूरत जो है वो निकल करके सामने आ रही है ना।
हम्म। जी। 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 हम्म। देखिए, हम बात करते हैं पूर्व सांसद सिवान से शहाबुद्दीन के, जो बाहुबली के नाम से भी प्रचलित हैं।
हम्म।
लालू प्रसाद यादव और उनकी संबंध जो है काफ़ी गहरा रहा है और ये आ, बिल्कुल ये नहीं चाहते हैं कि हम लोग अलग चुनाव लड़ें।
हम्म।
अगर Hena Shahab वहाँ से फिर से निर्दलीय अगर या किसी अन्य पार्टी को समर्थन कर देती या निर्दलीय कुछ एम एल मतलब प्रत्याशी को खड़े कर देते, कहीं ना कहीं राजद को ही वहाँ से लॉस होता। तो ये एक बड़ी बात ये है कि Hena Shahab से लालू प्रसाद यादव जब मुलाकात कर रहे थे, बातचीत हुई, तो खबरें ये निकल कर सामने आई कि आगे राजनीति उन्हें क्या राजनीति करनी है, तो उसको लेकर विस्तार से चर्चा हुई। तो Hena Shahab का सपोर्ट कहीं ना कहीं राजद को चाहिए सिवान में, क्योंकि जो भी वहाँ पे प्रत्याशी हैं इनके और जो भी वहाँ पे सीट है उसके ऊपर राजद अपना अगर उम्मीदवार उतारेगी तो Hena Shahab का सपोर्ट ज़रूर हाँ ज़रूरी है।
बड़ी बात कह दी आपने कि अगर Hena Shahab बदले पे आ जाएं, जैसे Hena Shahab के सामने RJD ने लोकसभा में अपना एक कैंडिडेट उतार दिया सिवान से, वैसे अगर Hena Shahab विधानसभा में आ गई, उन्होंने अपने कैंडिडेट्स अपने इलाके में उतार दिए, तो फिर RJD के लिए जो सीटें निकालनी है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएंगी उन इलाकों में जहाँ पर शहाबुद्दीन साहब की जो है एक तरीके से छवि रही है, पुराने नेता के तौर पर लोग उनको देखते हैं, उनकी पत्नी को अभी भी देखते हैं।
हम्म हम्म जी। हम्म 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 हम्म।
तो वैसे अगर Hena Shahab आ जाती तो कहीं ना कहीं RJD के लिए, लालू प्रसाद यादव के लिए और tejashwi yadav के लिए सबसे बड़ी मुश्किल बन जाती वो।
जी जी, अगर साथ में आएंगी तो मुश्किल तो बढ़ना ही नहीं है।
हम्म।
अगर साथ में आ जाती हैं तो वो साथ में आना तय माना जाए, क्योंकि आप देखिए ना जिस तरीके से विधान पार्षद के घर पे विनोद जायसवाल के घर पे ये मीटिंग हुई, गौसे हुई, चर्चाएं हुई, आगे राजनीति आपको क्या करनी है उसको लेकर चर्चा हुई, तो कहीं ना कहीं ये विधानसभा चुनाव का तैयारी है। वो सीमांचल आप देखे होंगे कि 2024 लोकसभा चुनाव में सिवान सिवान में जो वो चुनाव लड़ रही थी, वो सीमांचल के जितने भी मुसलमान थे नाराज़ थे, कहीं ना कहीं RJD को वहाँ पे भी लॉस लॉस हुआ है, क्योंकि साबुन हम्म हम्म हम्म
हम्म। हाँ। सिर्फ सीमांचल नहीं, कई जगहों पर से ऐसी तस्वीरें निकल करके सामने आ रही थी, कई जगहों पर जहां पर कई मुसलमान वोटर्स जो हैं वो ये कह रहे थे कि शहाबुद्दीन को वो लोग अपना नेता मानते हैं और शहाबुद्दीन की पत्नी के साथ राजद ने न्याय नहीं किया, तो क्या अब इस चीज़ को लीपा पोती करने की कोशिश की जा रही है
हम्म हम्म, जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, ये लीपापोती करने के ही प्रयास किया जा रहा है। और जो नाराज़गी, हाँ हाँ जी, जो नाराज़गी Hena Shahab की थी वो नाराज़गी को दूर करने के लिए इसलिए लालू प्रसाद यादव खुद उनसे मुलाकात किए और तेजस्वी प्रसाद यादव और ओसामा जो कि पूर्व सांसद शहाबुद्दीन के पुत्र हैं, उनकी भी मुलाकात हुई।
मुस्लिम वोटर्स को साधने के लिए? हम्म।
बंद कमरे में लालू प्रसाद यादव और Hena Shahab की मुलाकात हुई और अब इससे साबित है कि बिल्कुल Hena Shahab RJD में ही रहेंगी और आगे 2025 हो सकता है विधानसभा चुनाव जो हो राजद के साथ ही वो चुनाव लड़ेंगी।
लेकिन लेकिन सदन सदन विधानसभा चुनाव में Hena Shahab को कितनी सीटें देगी RJD, कितनी ये कर, कितना तवज्जो इस बार दिया जाएगा, वो एक बड़ा सवाल है।
हम्म। देखिए देखिए
क्योंकि अपने बेटे के भविष्य के बारे में सोच रही हैं Hena Shahab और इतना सब कुछ बोलने के बाद भी वापस राजद में अगर आने के लिए तैयार होती हैं तो कहीं ना कहीं बेटे के भविष्य के बारे में ही सोच रही हैं।
जी जी हाँ मुझे
और अगर ऐसे में सोच रही हैं तो एक बड़ा ये रहेगा कि वो रिस्पॉन्सिबल भी बहुत ज़्यादा होंगे इस चीज़ के लिए कि आगे राजद के साथ क्या हो रहा, होने वाला है चुनाव में, कैसे नतीजे आने वाले हैं।
जी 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 देख देखिए देखिए प्रिया, सबसे बड़ी बात यह है कि सीट उनका कोई दल नहीं है, वो राजद में ही थी और स्टार्टिंग से ही शहाबुद्दीन पूर्व सांसद सिवान से स्टार्टिंग से ही राजद में रहे हैं और पार्टी को उन्होंने भी सींचा है।
हम्म। हम्म।
तो बात करते हैं जैसे कि Hena Shahab तीन बार से अपनी किस्मत आजमा रही थी सिवान से राजद के सिंबल पर, वो चुनाव हार गई।
हम्म।
अब वो चाहती हैं कि विधानसभा, हो सकता है कि विधानसभा में वो अपने पुत्र को सिवान से प्रत्याशी बनाए, इसकी डील हुई होगी और वो जो आगे फिर आने वाले जो लोकसभा चुनाव हो वो अपनी दावेदारी वहाँ से फिर सेट हो गए और हाँ 2025 में वो अपने पुत्र को आगे करने का प्रयास कर रही होंगी, इसको लेकर उनसे मुलाकात हुई होगी 2025 में।
हम्म। बड़ी बात कह दी आपने। हम्म।
बिल्कुल, और मुस्लिम वोटर्स को साधने के लिए राजद ने जो चाल चली है, राजद के तरफ से ये जो कदम उठाए जा रहे हैं, उस पर हम बातचीत कर रहे थे। Hena Shahab की ज़रूरत आखिर राजद को क्यों पड़ी? लालू प्रसाद यादव के पास आम तौर पे लोग जो हैं वो मिलने जाते हैं, बड़े-बड़े नेता मिलने जाते हैं, बड़े-बड़े पार्टियों के नेता मिलने जाते हैं उनसे, लेकिन लालू प्रसाद यादव खुद शहाबुद्दीन साहब की पत्नी से, Hena Shahab से मिलने के लिए जाते हैं। डेढ़ घंटे मुलाकात होती है उनकी और उसके बावजूद बाद अचानक से राजद के जो सुर हैं वो बदल जाते हैं। राजद के तरफ से तमाम नेता ये कहने लगते हैं कि Hena Shahab तो कभी पार्टी छोड़ के ही नहीं गई, हमेशा से पार्टी के सिद्धांतों पर चलती आई हैं। उन्होंने किसी के साथ ना कोई गठबंधन किया, ना किसी और दल को ज्वाइन किया, और साफ तौर पे यह दिखाता है कि वो आज भी राजद के सिद्धांतों पर चल रही हैं। अब इस चीज़ को लेकर राजद ने तो अपना स्टैंड क्लियर कर दिया, लेकिन देरी Hena Shahab के अनाउंसमेंट की है कि वो कब राजद का दामन थाम रही हैं और मुलाकात जो है वो किस सिलसिले में लालू प्रसाद यादव से उनकी हुई थी, बात कितनी बनी और आगे क्या कुछ होने वाला है, ये भी हम आपको बताएंगे। बने रहिए First Bihar Jharkhand के साथ। धन्यवाद।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.